हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं M P current affairs, Madhya Pradesh current affairs नवंबर से लेकर दो हज़ार अठारह नवंबर से लेकर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक जो चेंज हुआ है उन सबको देख रहे हैं। तो पिछले लेक्चर में हमने बात की थी शिक्षा और स्वास्थ्य के बारे में। अब इस लेक्चर में बात करते हैं खेल कूद के बारे में। आपको बता दें एक बार फिर से कि इन सभी लेक्चरों के वीडियो प्ले लिस्ट में मध्य प्रदेश करंट अफेयर दो हज़ार उन्नीस के नाम से प्ले सूची बनी हुई है, उसी में पड़े हुए हैं। चलिए शुरू करते हैं। मध्य प्रदेश के प्रमुख खेल मलखम्ब। प्रदेश सरकार ने इसे दस अप्रैल दो हज़ार तेरह को, डेट याद रखिए, दस अप्रैल दो हज़ार तेरह को राजकीय खेल घोषित किया। वर्तमान समय में संपूर्ण राज्य में चौदह मलखम्ब केंद्र संचालित हैं, जो खरगोन, उज्जैन, बैतूल, दतिया, पन्ना, रतलाम, शाजापुर, शिवपुरी, ग्वालियर, टीकमगढ़, जबलपुर, छतरपुर, सागर जिलों में स्थित है। याद रखिए सोलह केंद्र हैं। कौन कौन से? खरगोन, उज्जैन, बैतूल, दतिया, पन्ना, रतलाम, शाजापुर, शिवपुरी, ग्वालियर, टीकमगढ़, जबलपुर, छतरपुर, सागर। इन खेल खेल के खिलाड़ियों को प्रभाष जोशी पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है, याद रखना है आपको। ठीक, यह है मलखम्ब, दिख रहा है आपको। ठीक, अब बात करते हैं क्रिकेट के बारे में। मध्य प्रदेश में इंदौर जिले में अठारह सौ नब्बे में पारसी क्लब की स्थापना की गई। प्रदेश में वर्ष उन्नीस सौ तेरह में डेली शील्ड नाम से राज्य की प्रथम क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, जिसमें Central India Agency cricket club ने जीत हासिल की थी। वर्ष उन्नीस सौ चौबीस में इंदौर में यशवंत क्रिकेट क्लब की स्थापना की गई। वर्ष उन्नीस सौ चालीस इकतालीस में सी के नायडू सी के नायडू की अध्यक्षता में महाराजा यशवंत राव होलकर ने होलकर क्रिकेट एसोसिएशन की स्थापना की, जिसे वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। अब बात करते हैं आगे। उन्नीस सौ इकसठ में तुनोजी राव ने होलकर स्टेडियम का निर्माण करवाया था। याद रखिए, तुनोजी राव ने होलकर स्टेडियम का निर्माण कब करवाया? उन्नीस सौ इकसठ में। ठीक है। मध्य प्रदेश की प्रथम एसोसिएशन का मुख्यालय, मध्य प्रदेश की क्रिकेट एसोसिएशन का मुख्यालय इंदौर में स्थित है। वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में राज्य में प्रथम test cricket match Central India एकादश एवं एम सी सी के मध्य इंदौर में खेला गया था। आगे बात करते हैं प्रमुख क्रिकेट खिलाड़ियों के बारे में मध्य प्रदेश के। ठीक है, सैयद मुश्ताक अली। सैयद मुश्ताक अली राज्य के प्रथम क्रिकेट खिलाड़ी थे। याद रखिए सैयद मुश्ताक अली, जिन्होंने उन्नीस सौ छत्तीस में भारतीय क्रिकेट टीम का प्रतिनिधित्व किया। फिर है अगले हैं नरेश हिरवानी। सैयद मुश्ताक अली याद रखिए पहले राज्य के राज्य के प्रथम क्रिकेट खिलाड़ी थे। फिर है अगले नरेश हिरवानी। नरेश हिरवानी जो मध्य प्रदेश टीम के प्रमुख गेंदबाज रहे हैं। फिर है मंसूर अली खान पटौदी। इनका जन्म पाँच जनवरी उन्नीस सौ इकतालीस को हुआ भोपाल में। इनका उपनाम है टाइगर पटौदी। याद रखिए पूछा जा सकता है टाइगर पटौदी किसका उपनाम है, तो मंसूर अली खान का। राहुल द्रविड़ ग्यारह जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में हुआ। इन्हें भारतीय क्रिकेट टीम की दीवार के रूप में जाना जाता है। ठीक, अगले हैं नमन ओझा, ये विकेट कीपर हैं। नमन ओझा का जन्म उज्जैन जिले में हुआ। वर्तमान में ये मध्य प्रदेश एक मध्य प्रदेश एक दिवसीय क्रिकेट टीम के कप्तान हैं। फिर है पंडित पंडित का जन्म तीस सितंबर उन्नीस सौ इकसठ को मुंबई में हुआ। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे इनकी कप्तानी में मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम ने रणजी ट्रॉफी की उपविजेता बनी। अगले हैं संध्या अग्रवाल। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की पूर्व कप्तान संध्या अग्रवाल का जन्म इंदौर में हुआ था। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी से वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे तक भारतीय महिला क्रिकेट टीम का प्रतिनिधित्व किया। वर्ष दो हज़ार सत्रह में इन्हें मेलबर्न क्रिकेट टीम की क्रिकेट क्लब की सदस्यता प्रदान की गई। याद रखिए संध्या अग्रवाल। ठीक है, मध्य प्रदेश के अन्य क्रिकेट खिलाड़ियों के बता दें तो विजय नायडू, संजय अली, भगवान दास, राजेंद्र निगम, सुरवदा निगुड़कर, संध्या जैन, राजेश्वरी ढोलकिया, सी के नायडू, आवेश खान, रमेश भाटिया, राजेश चौहान, अमर खुरासिया, श्वेता मिश्रा, चंद्रशेखर सरवटे, जलज सक्सेना, अशोक जगदाले, पूजा वास्ताकार, बिंदेश्वरी गोयल, हीरालाल गायकवाड़, सोनू गोलकर और चंद्रकांत पंडित ये अन्य मध्य प्रदेश के क्रिकेट खिलाड़ी रहे। अब बात करते हैं हॉकी की। हॉकी मध्य प्रदेश हॉकी के दो राजकीय स्तरीय संगठन हैं, मध्य प्रदेश हॉकी एसोसिएशन जबलपुर और भोपाल हॉकी एसोसिएशन। राज्य में महिला हॉकी के तीन राज्य स्तरीय संगठन हैं, New Madhya Pradesh women hockey association Bhopal, Madhya Bharat महिला हॉकी एसोसिएशन ग्वालियर, महाकौशल महिला हॉकी एसोसिएशन जबलपुर में। ठीक है, आगे बात करते हैं प्रमुख खिलाड़ियों की।
असलम शेर खान। असलम शेर खान हॉकी के अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी थे। इनकी पुस्तक का नाम है टू हेल विद हॉकी। याद रखिए, टू हेल विद हॉकी किसकी पुस्तक है? असलम शेर खान की। शंकर लक्ष्मण भारतीय हॉकी टीम के गोल रक्षक ए शंकर लक्ष्मण को गोली उपनाम से भी जाना जाता है। तो पूछा जा सकता है गोली उपनाम से किसे जाना जाता है? शंकर शंकर लक्ष्मण को। प्रदेश के अन्य हॉकी खिलाड़ियों की बात करें, समीर दाद, मास्टर रजौड़िया, शिवाजी अपार, शिवाजी पवार, दुर्ग बाला पवार, सैयद इमरान अली, इनामौर रहमान, प्रियंका वानखेड़े, अरमान कुरैशी, मोनिका मलिक, रेणुका यादव, नीरज राणा, संतूराम, कमलजीत कौर, मुन्ना सिंह, महबूब खान, सुनीता चंद्रा, नेहा सिंह, नीलकांत शर्मा, पूनम रानी, प्रीति दुबे, विवेक प्रसाद, मधु यादव, शिवेंद्र सिंह, N C Yadav, Jaleel Ahmad, Karishma Yadav, Affan Yusuf, P Sushila Chanu, Anuradha Devi, H L Feli. ठीक है, आगे बात करते हैं हम लोग। लतीफ़ अनवर मध्य प्रदेश के हॉकी खिलाड़ी लतीफ़ अनवर स्वतंत्रता के उपरांत पाकिस्तान की हॉकी टीम के कप्तान बने। याद रखना, लतीफ़ अन, अनवर। सुशीला चानू रियो ओलंपिक में भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान नियुक्त की गई थी ये। फिर आता है badminton. Badminton Madhya Pradesh badminton association की स्थापना उन्नीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियालीस को जबलपुर में हुई, जो राज्य में बैडमिंटन की बैडमिंटन की विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन करता है। इसके पश्चात उन्नीस सौ अड़तालीस में मध्य भारत बैडमिंटन एसोसिएशन की स्थापना ग्वालियर में की गई। बात करते हैं बैडमिंटन के प्रमुख खिलाड़ियों की। बैडमिंटन के प्रमुख खिलाड़ी तो समीर वर्मा। वर्ष दो हज़ार अठारह में समीर वर्मा ने Swiss Open super three hundred badminton का खिताब जीता। फिर है सौरभ वर्मा, वर्ष दो हज़ार अठारह में रूस ओपन खिताब जीतने वाले प्रथम भारतीय हैं पुरुष खिलाड़ी। फिर है सरोजनी आप्टे। सरोजनी आप्टे छह बार राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप में उपविजेता रही, जो मध्य प्रदेश की प्रसिद्ध बैडमिंटन खिलाड़ी है। मध्य प्रदेश के अन्य बैडमिंटन खिलाड़ियों की बात करें तो पितुल जोशी पितुल जोशी, पार्थो गांगुली, बी एम कपाड़िया, सीमा भंडारी, आदित्य जोशी, Kumar A M Kumar M Tambe, C D Devras और अशोक सैदा।
अब बात करते हैं हम लोग टेबल टेनिस की। तो Madhya Pradesh table tennis association की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में जबलपुर में की गई थी। टेबल टेनिस के प्रमुख खिलाड़ी देखते हैं तो जाल गोदरेज, मध्य प्रदेश इंदौर जिले के प्रसिद्ध टेबल टेनिस खिलाड़ी जाल गोदरेज को ग्रेट बॉल ऑफ चाइना के नाम से जाना जाता है। तो याद रखिए, एक बार पूछा जा चुका है ग्रेट ऑफ चाइना के नाम से किसे जाना जाता है, तो आपको याद रखना है जाल गोदरेज को। फिर है रीता जैन। रीता जैन रीता जैन का जन्म इंदौर में हुआ, जो उन्नीस सौ बहत्तर से पचहत्तर तक लगातार junior girls table table tennis championship रही। वर्ष उन्नीस सौ बयासी में भारतीय टेबल टेनिस टीम की प्रमुख खिलाड़ी बनी, जो S cup, triple crown shield, Agarwal cup, Gulab Rai Chadha cup, Rajendra Singh cup और राधे श्याम कप आदि की विजेता रही। मध्य प्रदेश के अन्य टेबल अन्य टेनिस खिलाड़ियों की बात करें तो रिकू आचार्य, पूजा शर्मा, स्निग्धा मेहता। फिर उसके बाद करते हैं फुटबॉल की। राज्य में फुटबॉल की राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता नई दुनिया समाचार पत्र द्वारा इंदौर में प्रत्येक वर्ष नेहरू फुटबॉल फुटबॉल कप का आयोजन कराया जाता है। मध्य प्रदेश के फुटबॉल खिलाड़ी प्रहलाद अहीर, सी डी सेना और राजू सैनी भारतीय रेलवे फुटबॉल टीम के सदस्य चुने गए हैं। एम्ब्रोज तरसेम और हफीज राज्य के अन्य फुटबॉल खिलाड़ी हैं। दक्षिण कोरिया में संपन्न बावनवीं I S S F विश्व चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश की युवा खिलाड़ी मनीषा किर ने शूटिंग टैप मनी महिला जूनियर स्पर्धा में रजत पदक जीता। एशियाई खेल दो हज़ार अठारह उन्नीस में मध्य प्रदेश की मुस्कान किरार ने तीरंदाजी में रजत पदक, हर्षिता तोमर ने सेलिंग कांस्य पदक, विवेक सागर ने हॉकी टीम में कांस्य पदक और रानी खोकर और मेनका ने महिला हॉकी टीम में रजत पदक जीता है। ठीक है, याद रखना। पान सिंह तोमर मध्य प्रदेश एथलीट एथलीट खिलाड़ी, पूर्व सैनिक और उसके बाद बागी पान सिंह तोमर ने वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में एशियाई खेलों टोक्यो जापान में भारत का प्रतिनिधित्व किया, जो सात बार बाधा दौड़ के राष्ट्रीय चैंपियन भी रह चुके हैं। तो याद रखिए पान सिंह तोमर जी को। अब बात करते हैं हम लोग ओलंपिक में होने वाले ओलंपिक में शामिल होने वाले मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों के बारे में।
तो सबसे पहले एक खिलाड़ी हैं, निवासी हैं, वर्ष है ओलंपिक जहां हुए हैं। कैप्टन रूप रूप सिंह एक ग्वालियर के निवासी थे। उन्नीस सौ बत्तीस में लॉस एंजल्स में ये शामिल हुए थे। कैप्टन रूप सिंह दूसरी बार ग्वालियर के हैं ये, उन्नीस सौ छत्तीस में वार्लिंग में ये शामिल हुए। अहमद शेर खान ये भोपाल के हैं, उन्नीस सौ छत्तीस में वर्लिंग में शामिल हुए। किशन लाल कप्तान हैं, महू के हैं, उन्नीस सौ साठ के टोक्यो में ओलंपिक में शामिल हुए। एहसान मोहम्मद खान ये भोपाल के हैं, उन्नीस सौ अड़तालीस में लंदन में ये शामिल हुए थे। अख्तर हुसैन खान हुसैन ये भोपाल के हैं, उन्नीस सौ अड़तालीस में लंदन में ये शामिल हुए। लतीफ़ उर रहमान ये भोपाल के हैं, उन्नीस सौ अड़तालीस में लंदन ओलंपिक में शामिल हुए। कैप्टन अब्दुल अब्दुल शकूर भोपाल के हैं, उन्नीस सौ बावन में हेलसिंकी में ये शामिल हुए। शंकर लक्ष्मण ये महू के हैं, उन्नीस सौ साठ में रोम में ये शामिल हुए थे। फिर है शंकर लक्ष्मण, तो ये महू के हैं, उन्नीस सौ चौंसठ में भी टोक्यो में ये ओलंपिक में शामिल हुए। इनाम उर रहमान भोपाल के उन्नीस सौ अड़सठ में मैक्सिको सिटी में हुआ था, उसमें शामिल हुए थे ओलंपिक में। असलम शेर खान भोपाल उन्नीस सौ बहत्तर में ये म्यूनिख में हुए। असलम शेर खान भोपाल के हैं, उन्नीस सौ छिहत्तर में मॉन्ट्रियल में ओलंपिक में शामिल हुए। जलाउल जलाउद्दीन रिजवी भोपाल के हैं, उन्नीस सौ चौरासी में लॉस एंजल्स में हुए ओलंपिक में शामिल हुए। पप्पू यादव कुश्ती से हैं, इंदौर के, उन्नीस सौ छियानवे में अटलांटा में हुए थे शामिल ओलंपिक में। समीर दाद भोपाल के हैं, दो हज़ार में सिडनी में ये ओलंपिक में शामिल हुए। शिवेंद्र सिंह ग्वालियर के हैं, दो हज़ार बारह के लंदन ओलंपिक में शामिल हुए। अब बात करते हैं हम लोग मध्य प्रदेश की प्रमुख खेल संस्थाओं के बारे में। मध्य प्रदेश राज्य क्रीड़ा परिषद मध्य प्रदेश खेल गतिविधियों को संचालित एवं ग्रामीण क्षेत्र में प्रोत्साहन करने के उद्देश्य से वर्ष उन्नीस सौ साठ में प्रदेश मध्य प्रदेश राज्य क्रीड़ा परिषद का गठन किया गया। एक सितंबर उन्नीस सौ चौरासी को खेल परिषद के रूप में इसका पुनर्गठन कर दिया गया। इस परिषद में कुल पैंतीस सदस्य हैं। याद रखिए, उन्नीस सौ साठ में इसकी स्थापना हुई मध्य प्रदेश राज्य क्रीड़ा परिषद के रूप में और एक सितंबर उन्नीस सौ चौरासी को खेल परिषद के रूप में इसका पुनर्गठन किया गया। इसमें पैंतीस सदस्य होते हैं। मध्य प्रदेश खेल नीति की बात करें तो वर्ष उन्नीस सौ नवासी में मध्य प्रदेश की प्रथम खेल नीति की घोषणा की गई, जिसमें उन्नीस जिसे उन्नीस सौ चौरानवे में संशोधित किया गया और तीस जून दो हज़ार पाँच को खेलों के चहुमुखी विकास और उसके प्रोत्साहन के उद्देश्य से नवीन खेल नीति दो हज़ार पाँच में लागू की गई। याद रखिए। अब बात करते हैं हम लोग खेल नीति दो हज़ार पाँच के प्रमुख प्रावधानों के बारे में। प्रत्येक प्रदेश के प्रत्येक जिला स्तर पर खेल परिषद तथा प्रत्येक ग्राम पंचायत पर खो खो, कबड्डी, कुश्ती एवं वॉलीबॉल आदि के लिए खेल मैदान का निर्माण सुनिश्चित किया जाएगा। प्रदेश के समस्त जिलों में प्रचलित खेलों के लिए प्रशिक्षण की नियुक्ति, राष्ट्रीय खेलों में प्रदर्शन तथा खेल सुविधा को विकसित किया जाएगा। प्रदेश में जनजातीय क्षेत्रों में कबड्डी, रस्साकसी, ऊंची कूद, कुश्ती, वॉलीबॉल तथा धनुर्विद्या जैसे खेलों के लिए आदिम जाति कल्याण विभाग के सौजन्य से अंतरग्राम पंचायत प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी। आगे बात करते हैं जिला खेल एवं युवा कल्याण अधिकारियों को पर्याप्त बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएगी। क्रीड़ा परिषद को समाप्त कर मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण गठित किया जाएगा। भोपाल में बड़ी एवं छोटी झीलों को जल क्रीड़ा का मुख्य केंद्र प्रत्येक जिला स्तर पर ट्रैकिंग, रॉक क्लाइंबिंग, पैरासेलिंग आदि सहायक साहसिक गतिविधियों का विकास किया जाएगा। खेल प्रोत्साहन मद की स्थापना की जाएगी। इसके लिए राज्य शासन द्वारा पचास लाख रुपए प्रति वर्ष प्रदान किए जाएंगे। आगे बात करते हैं मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण के बारे में। मध्य प्रदेश राज्य क्रीड़ा परिषद समाप्त कर तेरह जून दो हज़ार ग्यारह को खेल नीति दो हज़ार पाँच के अंतर्गत राज्य में मध्य प्रदेश खेल प्राधिकरण की स्थापना की गई, जिसका मुख्यालय भोपाल में है। इस प्राधिकरण का पदेन अध्यक्ष खेल मंत्री होता है। भारतीय खेल प्राधिकरण का क्षेत्रीय केंद्र गोरेगांव भोपाल में स्थित है। अखिल भारतीय वन खेलकूद प्रतियोगिता वर्ष दो हज़ार में भोपाल में आयोजित की गई थी। आगे बात करते हैं खेल अकादमी के बारे में। खेलों के क्षेत्र में उत्कृष्टता हासिल करने तथा प्रदेश के प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को सुविधा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से मध्य प्रदेश सरकार के खेल और युवा कल्याण विभाग द्वारा वर्ष दो हज़ार छह में उत्कृष्ट खेल अकादमियों की परिकल्पना की गई। आगे बात करते हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख खेल अकादमी। क्रिकेट ये अकादमी हो गई, मुख्यालय हो गया, स्थापना हो गया। तो सबसे पहले बात करते हैं क्रिकेट अकादमी, ये शिवपुरी में है इसका मुख्यालय, दो हज़ार सोलह में स्थापना हुई। मार्शल आर्ट अकादमी भोपाल में दो हज़ार सात में इसकी स्थापना हुई। शूटिंग अकादमी भोपाल में दो हज़ार सात में ही इसकी स्थापना हुई। एथलेटिक्स अकादमी भोपाल में दो हज़ार सोलह में इसकी स्थापना हुई। वाटर स्पोर्ट्स अकादमी भोपाल में दो हज़ार छह दो हज़ार सात में ही इसकी स्थापना हुई। तीरंदाजी अकादमी जबलपुर में है, दो हज़ार तेरह में इसकी स्थापना हुई। इक्वेस्ट्रियन अकादमी भोपाल में है, दो हज़ार सात में इसकी स्थापना हुई। पुरुष हॉकी अकादमी भोपाल में है, दो हज़ार सात में इसकी स्थापना हुई। महिला हॉकी अकादमी ग्वालियर में है, दो हज़ार छह में इसकी स्थापना हुई। बैडमिंटन अकादमी ग्वालियर में है, दो हज़ार दस में इसकी इसकी स्थापना हुई।
आगे बात करते हैं, मलखम्ब अकादमी उज्जैन में है, दो हज़ार अठारह में इसकी स्थापना हुई। स्विमिंग अकादमी होशंगाबाद में है, दो हज़ार आठ में इसकी स्थापना हुई। ठीक है, प्रदेश की प्रमुख खेल संस्थाओं की बात करें तो इस संस्था का नाम है, स्थान है और स्थापना खेलकूद एवं युवा कल्याण विभाग भोपाल में है, उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना हुई। मध्य प्रदेश खेल संचालनालय भोपाल में है, उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना हुई। Madhya Pradesh table tennis association Jabalpur में है, उन्नीस सौ सत्तावन में इसकी स्थापना हुई। मध्य प्रदेश बैडमिंटन एसोसिएशन जबलपुर में उन्नीस सौ छियालीस में इसकी स्थापना हुई। मध्य प्रदेश होलकर क्रिकेट एसोसिएशन उन्नीस सौ इकहत्तर में इसकी स्थापना हुई। पारसी क्लब इंदौर में उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना हुई। खेल गांव मध्य प्रदेश में खेलों को प्रोत्साहन तथा खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर की सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए उद्देश्य से सतगढ़ी भोपाल में वर्ष दो हज़ार दस से खेल गांव निर्माणाधीन है। ठीक है, आगे बात करते हैं, मध्य प्रदेश के पुरस्कारों को देखते हैं। मध्य प्रदेश के खेल अलंकरण समारोह दो हज़ार अठारह विक्रम पुरस्कार। विक्रम पुरस्कार को वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री सुंदरलाल पटवा द्वारा प्रारंभ किया गया था। यह प्रदेश मध्य प्रदेश के उन खिलाड़ियों को दिया जाता है जिन्होंने पिछले पाँच वर्षों में न्यूनतम दो वर्षों तक सीनियर वर्ग का राष्ट्र की राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता में अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधित्व किया हो और पदक जीता हो। तो दो हज़ार अठारह में किन्हें किन्हें दिया गया? दस खिलाड़ियों को दिया गया था। पेड़े खरे, ये घुड़सवारी से संबंधित हैं, भोपाल शहर के हैं। पेड़े खरे याद रखिए, प्रणय खरे घुड़सवारी से संबंधित हैं, भोपाल के हैं। वीरेंद्र वाथम बाथम कायाकिंग कैनोइंग से संबंधित हैं, भोपाल के हैं। अनम बासित शूटिंग से संबंधित हैं, भोपाल के हैं। कीर्ति चंदानी ये सॉफ्ट टेनिस हैं, भोपाल की। सोन सोनू गोलकर क्रिकेट से संबंधित हैं, भोपाल के। जूही खां खो खो से संबंधित हैं, इंदौर की। भीम सोनकर पावर लिफ्टिंग से संबंधित हैं, इंदौर की। हरिषा हरिषिता तोमर सेलिंग से संबंधित हैं, होशंगाबाद की। रुकमणी रोइंग राजगढ़ से संबंधित हैं। पूजा वस्त्राकार क्रिकेट शहडोल से संबंधित हैं, याद रखिए। इस पुरस्कार के अंतर्गत पूर्व में पुरस्कार स्वरूप पचास हजार रुपये की राशि प्रदान की जाती थी, लेकिन वर्ष दो हज़ार तेरह से इसे बढ़ाकर एक लाख रुपए की नकद राशि, ब्लेजर, टाई, प्रतीक चिन्ह और प्रमाण पत्र दिया जाने लगा है। फिर आता है एकलव्य पुरस्कार। यह उन्नीस सौ चौरानवे में प्रारंभ किया गया, जो राज्य के ऐसे खिलाड़ियों को दिया जाता है जिनकी आयु उन्नीस वर्ष से कम हो।
जिन्होंने पिछले पाँच वर्षों में न्यूनतम दो वर्षों तक राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिताओं में प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व किया हो, पदक जीता हो। इस पुरस्कार के अंतर्गत पच्चीस हजार रुपये की राशि दी जाती है, परंतु दो हज़ार तेरह से पचास हजार रुपये की नगद राशि, ब्लेजर, ट्राई, प्रतीक चिन्ह, प्रमाण पत्र दिया जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं विश्वामित्र पुरस्कार। यह पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे से दिया जा रहा है। राज्य में सरकार द्वारा खेल प्रशिक्षकों के सम्मान में प्रारंभ किया गया। उनमें से इन इसमें उन खिलाड़ियों को एक लाख रुपए की नगद राशि, ब्लेजर, ट्राई, प्रतीक चिन्ह, प्रमाण पत्र दिया जाता है जिन्होंने पाँच वर्षों में कम से कम दो खिलाड़ियों को प्रशिक्षित किया हो, जिन्होंने राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेल प्रतियोगिता में विक्रम पुरस्कार या एकलव्य पुरस्कार में दो स्वर्ण और चार रजत या अथवा कांस्य पदक प्राप्त किए हों। अब बात करते हैं Madhya Pradesh Madhya Pradesh life time achievement पुरस्कार। यह पुरस्कार हॉकी के प्रसिद्ध खिलाड़ी कैप्टन रूप सिंह की स्मृति में ऐसे खिलाड़ियों को दिया जाता है जिन्होंने जीवन पर्यंत खेल सेवा में ही हो, खेल क्षेत्र में ही सेवा की हो। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, इसमें दो हज़ार अठारह का सुधीर वर्मा बैडमिंटन खेल से संबंधित हैं, धार शहर के हैं। और दो हज़ार सत्रह का प्रभाकर कुलकर्णी कबड्डी, क्रिकेट, खो खो से संबंधित हैं, इंदौर के हैं। तो याद रखिए सुधीर वर्मा को दो हज़ार अठारह का दिया गया है, बैडमिंटन से हैं, धार के हैं। दो हज़ार सत्रह का प्रभाकर जो कुलकर्णी कबड्डी, क्रिकेट, खो खो से संबंधित हैं, इंदौर के हैं। अब बात करते हैं हम लोग प्रभाकर जोशी पुरस्कार। राजकीय खेल मलखम्ब के खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से राज्य सरकार द्वारा नौ अप्रैल दो हज़ार तेरह को घोषित किया गया। अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार तेरह को प्रथम प्रभास प्रभास जोशी पुरस्कार अजय वक्तारिया, याद रखिए नाम पहली बार दिया गया था इसलिए महत्वपूर्ण है, अजय वक्तारिया को प्रदान किया गया। वर्ष दो हज़ार सत्रह का प्रभास जोशी पुरस्कार चंद्रशेखर चौहान उज्जैन को प्रदान किया गया है। ठीक है, अब बात करते हैं छठवां अंतर्राष्ट्रीय अगला है पुरस्कार मध्य प्रदेश का अंतर्राष्ट्रीय पदक विजेता खिलाड़ी पुरस्कार। यह पुरस्कार मध्य प्रदेश के ऐसे खिलाड़ियों को दिया जाता है जिन्होंने सीनियर वर्ग या जूनियर वर्ग में अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता का पदक जीता हो। अंतर्राष्ट्रीय पदक पदक विजेता खिलाड़ी एवं पुरस्कार के अंतर्गत दी जाने वाली राशि सीनियर वर्ग में और जूनियर वर्ग में स्वर्ण पदक विजेता को दो लाख, रजत पदक विजेता को एक दशमलव पाँच लाख, कांस्य पदक विजेता को एक लाख, स्वर्ण पदक विजेता को एक लाख, रजत पदक विजेता को पचहत्तर हजार, कांस्य पदक विजेता को सत पचास हज़ार जूनियर वर्ग में। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग खेल वित्तीय। युवा प्रतिभागियों को प्रतिभाओं को प्रोत्साहित करने और उन्हें श्रेष्ठ दर्जे का खिलाड़ी बनाने के उद्देश्य से खेल और युवा कल्याण विभाग सभी खेलों के प्रति आकर्षण बढ़ाने हेतु खेल वित्तीय योजना योजनाएं प्रदान करता है। इन योजनाओं के का उद्देश्य प्रदेश के वंचित तबके की खेल प्रतिभा प्रतिभाओं को आर्थिक सहयोग प्रदान करना है। इस योजना का लाभ उठाने के लिए खिलाड़ी को मध्य प्रदेश का मूल निवासी होना अनिवार्य है और उन्नीस वर्ष की आयु से अधिक का ना होना चाहिए। फिर है C M cup. C M cup खेल की संस्कृति को लोगों के मन में स्थापित करने, प्रदेश के युवाओं तक उनकी पहुंच को संभव बनाने, अपने प्रयासों को और वित्तीय प्रदान तीव्रता प्रदान करने तथा जमीनी स्तर पर खेल प्रसिद्ध प्रतिभाएं ढूंढने हेतु खेल और युवा कल्याण विभाग मध्य प्रदेश द्वारा वर्ष दो हज़ार पंद्रह में सी एम मुख्यमंत्री कप की शुरुआत की गई। चार विभिन्न स्तरों स्तरों पर आयोजित होने के साथ इस आयोजन का मुख्य उद्देश्य प्रदेश की खेल प्रतिभाओं को अंतर्राष्ट्रीय स्तर का प्रशिक्षण और, और पहुंच प्रदान कर उन्हें खोजना, तालीम देना और उनका विकास करना है। फिर है विधायक कप। विधायक कप प्रदेश में ग्रामीण स्तर पर खेलों को बढ़ावा देने और प्रोत्साहन करने के लिए जनप्रतिनिधियों के सहयोग से जनवरी दो हज़ार सत्रह को विधायक कप का शुभारंभ किया। इस वर्ष कबड्डी, खो खो, कुश्ती, boxing, hockey, judo, volleyball, football, table tennis, basketball में से एक का आयोजन पुरुष एवं पुरुष और महिला खिलाड़ियों के लिए किया गया है। अब बात कर लेते हैं प्रदेश के प्रमुख खेल स्टेडियम के बारे में। ठीक है, ये पूछा जाता है एक ना एक। रूप सिंह स्टेडियम एक ग्वालियर में है। इसका विशेष इसके बारे में तथ्य है, दुधिया रोशनी की सुविधा है यहाँ। नेहरू स्टेडियम आपको पता होगा इंदौर में है। इंडोर स्टेडियम ऐशबाग स्टेडियम भोपाल में है। एस एस्ट्रो टर्फ सुविधा है यहाँ। तात्या टोपे स्टेडियम भोपाल में है। जर्मन ट्रैक सुविधा है यहाँ। अबर खेल विशाल या स्टेडियम इंदौर में है, सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम है। ठीक है, आगे बात करते हैं अन्य स्टेडियमों के बारे में। तो बॉम्बे अली स्टेडियम ये भोपाल में, होलकर उषा राजे स्टेडियम इंदौर में, पंडित रविशंकर शुल्क Shukla stadium Jabalpur, Ranital cricket stadium Jabalpur, Ashok Patel stadium Jabalpur, Thakur Ranmat Singh stadium Rewa में। ठीक है, अब बात करते हैं एकलव्य अवार्ड दो हज़ार दो हज़ार अठारह के कुल पंद्रह खिलाड़ियों को मिलेगा मिला था। तो नाम है, खेल है और शहर है। अद्वैत पाग पागे को मिला था, ये तैराकी से संबंधित है, इंदौर के। अध्या तिवारी सॉफ्ट टेनिस से संबंधित है, होशंगाबाद की। जानवी श्रीवास्तव कायाकिंग कैनोइंग से संबंधित भोपाल की हैं। श्रेया अग्रवाल शूटिंग से संबंधित हैं, जबलपुर की हैं। मुस्कान किरार तीरंदाजी से संबंधित हैं, जबलपुर की हैं। अनीता देवी साइकिलिंग से संबंधित हैं, जबलपुर की। राजू सिंह भदौरिया घुड़सवारी से संबंधित हैं, भिंड के हैं। नम्रता बत्ता ये बुसो से संबंधित हैं, इंदौर के हैं। उषा चौहान सेलिंग से संबंधित हैं, भोपाल की हैं। ठीक, फिर है <clears throat> निशा तायडे ये फिशिंग से संबंधित हैं, भोपाल की। दुर्वा मुदीस एक सॉफ्ट बॉल से संबंधित हैं, इंदौर। नीरज राणा हॉकी से संबंधित हैं, ग्वालियर। विवेक प्रसाद हॉकी से संबंधित हैं, होशंगाबाद के। आकाश नैनीवाल कबड्डी से संबंधित हैं, इंदौर के। परितेश पाल पावर लिफ्टिंग से संबंधित हैं, इंदौर के। देश में प्रत्येक वर्ष, आगे देखते हैं, देश में प्रत्येक वर्ष हॉकी महान खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस के अवसर पर उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। इसे हॉकी के जादूगर से नाम से जाना जाता था कि नहीं, मेजर ध्यानचंद को। याद रखना, उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। कई बार पूछ लिया है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, अब मध्य प्रदेश के प्रमुख खिलाड़ियों को देख लेते हैं। इस कुश्ती की बात करते हैं। गामा पहलवान रामचंदन रामचंद, अपर्णा पटेल बिश्नोई, पप्पू यादव, एन पी यादव, रूपाली दुबे, कृपा शंकर पटेल, दयाल यादव, सुषमा सरयाम। फिर है शूटिंग। शूटिंग की बात करें तो आकाश सहारन, चिंकी यादव, सैयद अरेब परवेज, मनीषा कीर, ओसीन तनवानी, प्रगति दुबे। शतरंज की बात करें तो एन सुधाकर बाबू, एम चंद्रशेखर और रफीक खान। तीरंदाजी की बात करें तो अनुष्का श्रीवास्तव, सबिका जैदी, प्रांजल अग्रवाल, शिवांश अवस्थी, हर्षित राणा, मुस्कान किरार। खो खो की बात करें तो सुषमा सरोलकर, नीलिमा पोकछे, नीलिमा सरोलकर, जूही झा, अमिता तिवारी और पंकज देश पांडे। तैराकी खेल की बात करें खिलाड़ियों की तो बजरंग बजरंगी प्रसाद, भाविका पिंगले, सत्येंद्र सिंह, ऋचा मिश्रा, धर्मेंद्र अहिरवार, तितिक्षा मराठे। सेलिंग की बात करें तो सवीर, शिखर गर्ग, अमन व्यास, सिद्धा सिदरा, हर्षिता तोमर, शैला चार्ल्स, आनंद सिंह ठाकुर।
अलंकार सूर्यवंशी और उषा चौहान। जूडो खेल के खिलाड़ियों की बात करें तो संगीता शर्मा, कमला रावत, दीपक ठाकुर, सिद्धानंद यादव, परदीप विश्वकर्मा। बास्केटबॉल की बात करें तो रेखा रेखा चौधरी, लक्ष्मी जाटव, सैयद अली। ठीक है, फिर वुशु की बात करें तो पी एम जैन, मनीष वास भास्कर, नम्रता बत्रा, अंकिता रैकवार, विजेश धुरवट धुरेटे। कबड्डी की बात करें तो आकाश रुडेले, आकाश नैनीवाल, यशवंत बिश्नोई। हैंडबॉल की बात करें गुरप्रीत कौर ढिल्लन, सबना कुरैशी, गुरदीप सिंह। फिर आगे करते हैं बॉक्सिंग। बॉक्सिंग की बात करें तो अनिल रजक, शुभम मबर्दे, अर्जुन सिंह रावत, मनीष उइके, राहुल पासी, अनिल रोका, पूर्णिमा राजपूत, सरिता सिंह तोमर, अंजलि शर्मा। कराटे खिलाड़ियों की बात करें सुप्रिया जाटव, निधि ननहेट, अजय यादव, विशाल बिश्नोई, वंशिका पवार पवार, माजिद खान, पलाश समाधिया, नितिन सिंह, शिवानी कराले। मलखम के खिलाड़ियों की बात करें तो अजय वक्तारिया, हर्ष यादव, चिंतामणि कश्यप, कन्हैया लाल मबोडिया, यशोधरा यशोदा मदारिया, चंद्रशेखर चौहान। ठीक है, कायाकिंग कैनोइंग की बात करें तो कुलदीप कीर, चंपा मोर, वीरेंद्र वीरेंद्र वाथम, प्रिंस परमार, अंजलि वशिष्ठ वशिष्ठ, सुनील केवट, कीर्ति केवट, गणेश्वरी धुर्वे, नमिता चंद्र। सॉफ्टबॉल की बात करें तो सचिन कस्तूरे, केतन हातुनिया, पूजा पारखे, सबिता पारखे, ज्योति पारखे, दुर्वा मुदीस। स्नूकर की बात करें तो कमला चावल, अमी कमानी और इशिका शाह है। ठीक है, तो ये थे हमारे खेल से संबंधित जो अपडेट हुआ है दो हज़ार अठारह उन्नीस में, वो सभी देख लिया। अगले लेक्चर में बात करेंगे हम लोग पुरस्कार और सम्मानों के बारे में जो दो हज़ार सत्रह अठारह उन्नीस में दिए गए हैं। उन्नीस दिसंबर तक अपडेट करके देखेंगे। ठीक है।